Hello friends, कैसे हैं आप सभी? आज हम मेजरमेंट को कैसे कैलकुलेट करना है उसमें एडिंग और सब्स्ट्रेक्टिंग की मैथर्ट देखने वाले हैं तो हम आज का जो आपरेशन लेंगे वो एडिंग के उपर लेंगे कि अगर कोई आपके पास मेजरमेंट है तो आप उसको एड कैसे करेंगे? ये बच्चों को कैसे पता चलेगा वर्ड प्रॉब्लम रीड करने के बाद कि इसमें एडिशन करना है या सब्स्ट्रेक्शन करना है क्योंकि अगर एक प्राइमरी क्लास के बच्चे को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है वो होती है वर्ड प्रॉब्लम सॉल्व करने में और जब आप डेमो टीचिंग दे रहे हैं उसमें ये रिवर्ड क्वेशन आपके पास आ सकता है कि अगर आपके पास एक वर्ड प्रॉब्लम है जो बच्चे को समझ नहीं आ रही है आप उसको किस तरीके से बच्चे को समझाएंगे तो यहाँ पर मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही अच्छी मैथ़ड और ये डेमो आपको फैसिलिटेट तो कर ही रहे हैं साथ में इसमें आपको अपना इनोवेशन अपने आईडियाज भी इनपुट करने हैं और अगर आप इसी को करना चाहें तो इसी को फॉलो आगे तक कर सकते हैं तो चलिए जन्दी से रीड कर लेते हैं कि वर्ड प्रॉब्लम क्या है आप कार कवर 2 किलो मीटर ओन मंडे और 600 मीटर ओन तूज़डे वाट डिस्टेंस डिट दा कार कवर इन टोटल अब मेरे कुछ बच्चों को तो क्लास में ये समझ में आ गया लेकिन कुछ बच्चे हैं जिनको ये समझ में नहीं आ रहा है तो उसके लिए मैंने ये स्ट्रेटिजी ली है 5 स्टैपस अर दियर इन 5 स्टैपस से मैं बच्चों को समझाने वाली हूँ कि आपको वर्ड प्रॉब्लम कैसे समझनी है वर्ड प्रॉब्लम का मीनिंग कैसे समझ में आएगा उसमें कौन सा operation लगाना है यह आप कैसे समझेंगे तो step 1 होगी हमारी n n का meaning होता है numbers and keywords ओके it means जब आप word problem को read कर रहे हैं उस time आपको जितने भी numbers हैं और keywords हैं उनको underline करना है so let's see a car covered 2 km यह number है on Monday and 600 m on Tuesday Monday को एक car ने 2 km कवर किया Tuesday को 600 m कवर किया what distance did the car cover in total अब यह as a maths teacher आपकी strategies है क्लास की कि आपको बच्चों को यह कुछ keywords पहले से बता के रखना है या आप यह answer कर सकते हैं कि sir मैं class में already बच्चों को word problem इंटर्ड्यूस करने से पहले यह keywords introduce करूंगी कि कि किस word problem में कौन से keyword से आप पहचान सकते हैं कि which operation you have to put in that word problem now यह keywords हमने underlying कर लिया है अब जल्दी से हम इनको यहां पर लिख लेते हैं two kilometer, six hundred meter and total अब आपको पता है कि total का meaning क्या होता है इसके बाद अभी हम फिर भी इसको introduce नहीं कर रहे हम आगे देखते हैं एका meaning होता है ask means जो word problem है वो क्या ask कर रहा है क्या पूछ रहा है तो question mark last में है तो हम last वाला sentence पढ़ लेते हैं what distance did the car cover in total जो car है उसने total कितना distance cover किया है total मतलग पूरा ओके now d means होता है draw means आपको word problem में जो भी पूछा गया है उसको आपको एक बार draw भी करना है तो चलिए जड़ी से draw कर लेते हैं Monday को जो car है वो two kilometer चलती है suppose यहां से चलना शुरू किया तो वो two kilometer का distance उसने cover up किया after that on Tuesday the car covered 600 meter Tuesday को उसने 600 meter cover किया now O O means operation तो operation यहां पर कौन सा लगेगा अब हमें यह देखना है question में पूछा गया है कि car ने total distance कितना cover किया now children as you know total means होता है complete पूरा और जब हमें पूरे को total करना है it means हमें सबको जोड़ना है सबको एक साथ count करना है और सबको एक साथ count करने के लिए यहां पर कौन सा operation लगेगा addition का तो जल्दी से हम लिख लेते हैं total distance covered by car is equal to distance covered on Monday as I am writing everyone has to write with me in the notebook and distance covered on Tuesday तो यह operation इस word problem में लगेगा कि मंडे को जितना distance cover किया आपकार में उसको हम Tuesday के distance cover में plus कर देंगे उससे हमें total distance मिल जाएगा now s means होता है solve तो चलिए हम इसको solve कर लेंगे but before that हमारे पास two numbers है the numbers are two kilometer and 600 meter now both the units in the number are different one unit is kilometer another unit is meter so as we have already studied that two different units cannot be added or subtract this we know already we cannot put any operation in two different units numbers so what we have to do we have to convert the unit हमें unit को convert करना पड़ेगा and to convert the unit what we do do we convert from larger to smaller or the smaller to larger who is going to tell me quickly tell me how we convert it we convert the unit from larger unit to smaller unit okay this we have already studied very good so your answer is correct so here the larger unit is kilometer and this smaller unit is meter we know the formula it is one kilometer is equal to one thousand meter so we have two kilometers so two kilometer is equal to two into one thousand meter it means it comes two thousand meter so now both the units are same two thousand meter and six hundred meter now we can add both the distances let's add it two thousand meter plus six hundred meter let's do here how to add it two hundred two thousand plus six hundred zero zero six and two so what it comes it comes two thousand six hundred meter so at last the answer is distance covered by total distance covered by car is two thousand six hundred meter in the same way we can do the operation of subtraction also so i hope you must have liked these steps to introduce addition or subtracting measurement in the primary classes and maximum this is the topic for class three four and five and most importantly for the class four and five if you have liked this video if you have liked this video if you have liked this steps then please comment and don't forget to like share and subscribe my channel that is raksha's english club thank you i appreciate it amazing i